ये लोग जो एक दूसरे से लिपटकर चीख रहे हैं, इन लोगों ने आज अपने ही घर में हत्या का वो खौफनाक मंजर देखा है जिसे सुनेंगे तो सिर से लेकर पैर तक पूरा शरीर थर्रा उठेगा। जी हां, इन लोगों ने दिनदहाड़े अपने ही घर में गोली चलते हुए देखी है, किसी अपने का खून बहते और उसे दम तोड़ते हुए देखा है। और तो और इन लोगों ने हत्यारे को पकड़ भी लिया है, लेकिन अफसोस ये कि लाख जद्दोजहद के बाद भी परिवार का वो सदस्य बच नहीं सका जिसे घर में घुसकर गोली मारी गई है। रोंगटे खड़े कर देने वाली ये तस्वीरें Panipat की Paramhans Kutia के पास की हैं, जहां Panipat के जाने माने हाइट्रोन कंप्यूटर सेंटर के संचालक विनोद बराड़ा को घर में घुसकर गोली मार दी गई। विनोद बराड़ा को गोली मारने वाला आरोपी पंजाब का एक ट्रक चालक है और बताया जा रहा है कि आरोपी विनोद बराड़ा के घर उनसे माफी मांगने के लिए आया था। दरअसल मिली जानकारी के मुताबिक कुछ दिनों पहले आरोपी के ट्रक और विनोद बराड़ा की गाड़ी में टक्कर हो गई थी, जिसके बाद विनोद बराड़ा ने आरोपी के खिलाफ केस दर्ज करवा दिया था। हालांकि आरोपी ट्रक चालक ने इस हादसे को लेकर कई बार विनोद से माफी मांगी थी और आज भी वो माफी मांगने के लिए ही घर पर आया था, लेकिन इस बीच दोनों में कहासुनी हो गई। लिहाजा तैश में आकर आरोपी ट्रक चालक ने विनोद की गोली मारकर हत्या कर दी।
अब ऐसे ऐसे करो, हमारा लड़का 3 महीने हो गए पड़ा हुआ, ऐसे लेट बैठा हुआ था, ऊपर उसने कैंटर चढ़ा दिया।
कैसे क्या घटना हुई थोड़ा बताएंगे इस बारे में?
बस इनको पूछो सारे पड़ोस को, जब लाश चल रहा है, केस चल रहा है, Police आती है।
कौन थे मारने वाले, कौन था?
ये पंजाब की गाड़ी है। हाँ, ड्राइवर ले गए हैं Police थाने, ड्राइवर हमने पकड़ लिया, ड्राइवर हमने पकड़ लिया।
और Police को बुला लिया ना।
तो गोली चली भी है कुछ?
हाँ, बंदूक भी ले ली, पिस्तौल भी ले लिया। तीसरी हमारे को मारने लगा था, मेरी दरानी को, मेरे को, सबको मारा।
आप क्या करते हो उस टाइम, क्या करते आप?
हमारे को आवाज आई, एंट्री करी, हमारा मकान ये नीचे गेट है, हमारे बड़े भाई
गोली की आवाज आई।
लड़के का नाम क्या है जिसके साथ ये घटना हुई, लड़के का नाम?
साहब विनोद बराड़ा। हाँ।
क्या मामला था? इनकी मिसिज जो जिसको गोली लगी है उसकी मिसिज अंदर रसोई में रोटी बना रही थी और एकदम ना ये अंदर बढ़ गया, दरवाजा खुला था, एकदम अंदर बढ़ गया। अंदर बढ़ने के बाद उसने अंदर से कुंडी बंद कर ली। कुंडी बंद करने के बाद इसने दो गोली चलाई है हमारे सामने। हम भाग के गए हैं, एक गोली इसने कमरे में मारी है, एक सिर पे मारी है। और विनोद बराड़ा को, जिसने जिसकी पहले टांगे तोड़ी है, इसी ने तोड़ी है टांगे भी पहले।
मारी किसको है गोली? कोई कोई दुश्मनी का मामला था आपसी?
एक्सीडेंट हार्ट होने वाला। हाँ जी, विनोद बराड़ा। नहीं, हमारा क्या मतलब है जी, हमें तो पता है।
तो अभी विनोद बराड़ा नहीं उसको क्या हुआ फिर?
फिर उसको क्या हुआ, उसको ना उसने पिस्तौल भर के ना कुंडी खोल के बाहर भागने लगा। हमने उसको पकड़ा, उसके बाद ही उसको हमने लंबा डाला है।
तो गोली मारने के बाद उसको अस्पताल लेके गए फिर?
हाँ, उसको अस्पताल ले गए अग्रसेन में।
आपका क्या नाम है?
पता है उनको, बता दिया पिछली।
किस समय की घटना है?
ये आज सुबह अभी आधा घंटा पहले की बात है।
गोली चलाने के बाद आरोपी भागने की फिराक में था, लेकिन परिवार के सदस्यों और पड़ोसियों ने बहादुरी दिखाई और आरोपी को मौके पर ही हथियार समेत दबोच लिया। उधर घटना की सूचना Police को दी गई तो Police की टीम मौके पर पहुंची और आरोपी को हिरासत में ले लिया गया। हालांकि इस पूरी घटना को लेकर Police अभी कुछ भी खुलासा करने से बच रही है, लेकिन जिस तरह से घर में घुसकर हत्या की घटना को अंजाम दिया गया है, उससे इलाके में सनसनी जरूर फैल गई है।
आया इसमें सामने?
ये हमें कंट्रोल से सूचना प्राप्त हुई थी कि सिटी इलाके में बस स्टैंड के पीछे एक व्यक्ति पर किसी अनजान व्यक्ति ने गोलियां चला दी हैं, तो Police तुरंत मौके पर पहुंची है और भीड़ ने हमें जिस व्यक्ति ने गोलियां चलाई तो उसको Police के हवाले कर दिया है, प्लस जिसको ये गोलियां लगी थी वो अभी हॉस्पिटल में एडमिट है।
तो रंजिशन था कोई मामला जी इसमें?
इनका अभी तक जो प्राथमिक पूछताछ पता चला है कि इनका ये जो एक्यूज्ड है ये पंजाब का रहने वाला है और इसकी गाड़ी से लगभग 1.5-2 महीने पहले जो अब जिसको गोलियां लगी हैं उसका एक्सीडेंट हो गया था, उसमें ये जो एक्यूज्ड है ये अरेस्ट है और इसकी बेल हो रखी है।
तो ये घर पर ही मारी गई गोली जैसे कोई?
हाँ, ये वहीं चौक पे मारी गई। बाकी अब सारी सूचनाएं जैसे हम पता करेंगे हम मीडिया से शेयर करते रहेंगे।
बता दें कि मृतक विनोद बराड़ा को 2 गोलियां मारी गई हैं। एक गोली कमर में लगी है जबकि दूसरी सिर में लगी है। हालांकि गोली लगने के बाद परिवार के लोगों ने तुरंत विनोद को अस्पताल में दाखिल करवाया, लेकिन तब तक बहुत देर हो चुकी थी। बहरहाल घटना को अंजाम देने वाले आरोपी को स्थानीय लोगों ने पकड़कर Police को सौंप दिया है। ऐसे में अब देखना होगा कि Police छानबीन के मामले में क्या खुलासा होगा। Panipat से सचिन शर्मा, पंजाब केसरी टीवी।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।